हे हेलो सुपर लर्नर्स, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Class 7 का एक नया चैप्टर और एक नई सीरीज है, ठीक है, जिसमें हम Class 7 के जो ये 20 चैप्टर्स आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे, ये 20 के 20 चैप्टर कवर करेंगे। मैक्सिमम एक चैप्टर 2 लेक्चर या फिर 3 लेक्चर में कवर होगा और आपको सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलरेडी मैंने एक बार कवर किया था, लेकिन थोड़े और इंप्रूवमेंट्स के साथ वापस से एक सीरीज में मैं नया कवर कर रहा हूं। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर जरूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। और चलिए आगे बढ़ते हैं। और अच्छा, डिस्क्रिप्शन में मैं कुछ telegram channel के ग्रुप्स के लिंक डाल दूंगा, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि मैं 7th के लिए एक अलग से बनाऊं तो वो भी मुझे नीचे कमेंट में बता देना। शेयर जरूर करना, शेयर करोगे तो हमारा चैनल ग्रो करेगा और मुझे मोटिवेशन मिलेगा और करते रहने के लिए। सबसे पहला जो चैप्टर है उसका नाम है the living world adaptation and classification. अभी देखो, पहले जो दो चैप्टर है ना तुम्हारे साइंस को, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है। कुछ वर्ड्स यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा जिसको मैंने हाईलाइट कर दिया है। मेरे हिसाब से Class 7 के बच्चों को इन वर्ड्स के मीनिंग शायद नहीं आते होंगे, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन ऐसा कुछ मैं को कोई गारंटी तो है नहीं कि आते होंगे नहीं आते होंगे। तो अगर तुम्हें आते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर तुम्हें नहीं आते तो इन वर्ड्स के मीनिंग्स मैं तुम्हें बताऊंगा और तुम्हें इसको नोट करते चलना है। जो जो मैं एक्टिविटीज तुम्हें करने के लिए बोलूंगा वो तुम गूगल सर्च करोगे और खुद पता करोगे, that is your responsibility. चलो यहाँ पे कुछ लेट्स रिकॉल बोल रहा है। टेक्स्ट बुक में जब भी तुम लेट्स रिकॉल देखो तो तुम समझ जाना कि ऐसा कुछ तुमने ऑलरेडी प्रीवियस स्टैंडर्ड, मतलब अगर तुम 7th standard में हो तो तुमने 6th standard में ऑलरेडी ये पढ़ा होगा या 5th standard में ऑलरेडी पढ़ा होगा, तो तुम्हें वो रिकॉल करना, वापस याद करने की कोशिश करनी है। देखो क्वेश्चन पूछा है, in what different ways the diversity in the living things is seen. अब इसका मतलब डाइवर्सिटी इस शब्द का मतलब है कि वैरायटी, ठीक है, किसी भी चीज के बहुत सारे वैरायटी। जैसे मान लो कि ये भी एक पेन है, ठीक है, ये भी एक पेन है, ठीक है, फिर ये भी एक पेन है, लेट देखो ये सारे भी पेन है, तो मैं बोलूंगा डाइवर्स टाइप के पेन्स है, अलग अलग प्रकार के मेरे पास क्या है, पेन है, तो ये डाइवर्सिटी इन द पेन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या बोलना है, लिविंग थिंग्स। अब लिविंग थिंग्स किन चीजों को कहते हैं हम, जो भी क्या कर सकते हैं, आ, सांस ले सकते हैं, ठीक है, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, ग्रोथ दिखाते हैं, एक्सक्रीट कर सकते हैं, ठीक है, living thing non living thing वाला। अब देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है जिसको हम अच्छे से पढ़ेंगे तो हमें सारी चीजों के बारे में क्लियरिटी आ जाएगा। देखो क्या बोला, a great variety of plants is found on the earth. अगर अर्थ की बात करूं मैं तो बहुत सारे वैरायटी ऑफ पेड़ हमें देखने को मिलता है, ठीक है, प्लांट्स हमें देखने को मिलता है। Some plants have colourful flowers, कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनका जो फ्लावर होता है वो काफी कैसा होता है, कलरफुल होता है, ठीक है। Some plants grow in water where some are in found in desert which have scarcity of water. कह रहा है कि कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जो उन जगहों पे उगते हैं जहां पे बहुत सारा पानी है, ऑन द अदर साइड कुछ ऐसे पेड़ भी होते हैं जो उन जगह पे उगते हैं जहां पे स्कैरसिटी ऑफ वाटर है। स्कैरसिटी इस वर्ड का मतलब होता है कमी, ठीक है, कि वाटर की क्या है वहां पे बच्चों, वाटर की कमी है उस जगह पे, ठीक है। अब देखो अगला क्या लिखा हुआ है, some plants are found only in snowy region. Snowy region मतलब जहां पे बर्फ गिरता है। कुछ प्लांट्स ऐसे होंगे जो खाली स्नोई रीजन में देखने को मिलेगा आपको। Some plants can not be seen without a microscope. अब ये माइक्रोस्कोप वर्ड का मतलब क्या है, जिसके इसका लाइन का मतलब क्या है कि कुछ ऐसे भी पेड़ पौधे होते हैं जिनको हम बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते। तो अब सवाल ये उठता है कि भैया माइक्रोस्कोप का मतलब क्या है? तो माइक्रोस्कोप मतलब होता है एक छोटा सा डिवाइस जिसके कारण जो छोटी चीजें होती हैं वो आपको बड़ी दिखती है। छोटा मोटा सा डिवाइस होता है जिसके कारण जो छोटी छोटी सी चीजें होती है वो आपको काफी बड़ी बड़ी दिखती है, ठीक है। तो कुछ ऐसे प्लांट भी होते हैं जिनको आप खाली माइक्रोस्कोप के मदद से ही देख सकते हो, बिना माइक्रोस्कोप के आप उनको नहीं देख पाओगे। Where some are huge in size, जहां पे कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि बहुत बड़े होता है साइज में, वो काफी बड़े प्लांट्स होते हैं। Like plants animals too have diversity, जैसे कि प्लांट्स होते हैं उस तरीके से एनिमल्स के अंदर भी हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलेगा। कुछ यूनिसेलुलर होते हैं, यूनिसेलुलर मतलब जो एक सेल से बने होंगे, ठीक है। कुछ मल्टी सेलुलर होता है, मल्टी सेलुलर मतलब जो बहुत सारे सेल से बने होंगे। सम आर वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट मतलब क्या होता है वो, ठीक है, जिनके पास रीढ़ की हड्डी है, जैसा हमारे पास पीछे रीढ़ की हड्डी है ना, तो हम वर्टिब्रेट्स हो गए। Where some other are invertebrate, जिनके पास रीढ़ की हड्डी नहीं होगी, ठीक है। This world is full of a variety of animals, जैसे कि एक्वेटिक हो सकता है, टेरेस्ट्रियल हो सकता है, एम्फीबियन हो सकता है, रेप्टिलियन हो सकता है, एरियल हो सकता है। अब इनका मतलब समझना, एक्वेटिक मतलब वो जो पानी में रहते हैं, टेरेस्ट्रियल मतलब वो जो जमीन पे रहते हैं, एम्फीबियन मतलब वो जो पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं, एरियल मतलब वो होता है जो हवा में उड़ते हैं जैसे कि बर्ड्स, और रेप्टिलियन मतलब क्या होता है जो रेंगते हैं जैसे कि सांप, ठीक है। This observation give rise to question how did this great diversity come into being. अब ये सवाल बोल, ये ऐसा पूछ रहा है हमसे और हमें बता रहा है कि जब हमने बाहर गए और हमने बहुत सारे प्रकार जो भी यहाँ पे मेंशन किए और उसके अलावा भी, ठीक है, हमने प्लांट्स देखा और हमने एनिमल्स देखा, तो हमारे मन में एक सवाल आना चाहिए कि इतनी सारी डाइवर्सिटी, इतनी सारी वैरायटी आई कैसे? And that is what we are going to learn in this chapter कि ये जो एडेप्टेशन होते हैं, जो ये वैरायटीज दिखती है हमें, वो क्यों आता है और उसको हम क्लासीफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कैन यू टेल करके एक क्वेश्चन है, इसको तुम्हें करना है, तुम्हें क्या करना है, इस चीज को सर्च करना है गूगल पे, ठीक है। क्या है देखो, are the plants and animals from Kashmir and Rajasthan of same type. तो तुम क्या करोगे, plants of Kashmir, animals of Kashmir. Kashmir क्या है, एक स्नोई रीजन है। अच्छा, राजस्थान क्या है, एक डेजर्ट रीजन है जहां पर रेत होता है। तो तुम्हें ये सर्च करके देखना है कि आंसर क्या आता है तुम्हारे, क्या फोटोज तुम्हारे सामने आता है, तुम थोड़ा सा कंपेयर करना उसको, ठीक है। Can you elaborate any differences between them, तो तुम जो भी देखते हो तुम्हें डिस्कस करना है अपने घर वालों के साथ, या फिर तुम जो देखोगे वो कोई भी नहीं है तुम्हारे पास अगर डिस्कस करने के लिए, तो तुम नीचे मुझे कॉमेंट करके बताओगे, ठीक है। चलो, स्पेलिंग मिस्टेक होगा तो भी चलेगा छोटे, बट कॉमेंट जरूर करना। चलो अब अगला देखो, कॉन्फेरस ट्री। अब ये कॉन्फेरस ट्री मतलब क्या होता है, वो ट्री जो कोन की तरह होता है, जैसे एक्समस ट्री जो होता है वो कोन की तरह होता है ना ऐसे, तो वो वाले पेड़ जो कोन की तरह होता है, ठीक है, लाइक पाइन एंड डियोडर। अब ये जो है इसका भी तुम सर्च करके देखोगे ये कौन सा पेड़ होता है, ठीक है। Flourish in snowy regions like Kashmir. However, in the desert of Rajasthan, plants like cactus and acacia, जैसे कि बबूल, are to be found. The camel, a desert of animal, is not found in Kashmir. What is the reason for the differences? मतलब देखो कुल मिला के ये जो क्वेश्चन तुमसे पूछा है ना, ये कैन यू टेल वाला ही यहां से यहां तक चल रहा है, ठीक है। तुमसे कह रहा है कि अगर तुम स्नोई रीजन में चले जाओगे तो पाइन, डियोडर ऐसे पेड़ देखने को मिलेंगे तुम्हें, लेकिन वही अगर तुम चले जाओगे राजस्थान वाले जगह पे तो तुम्हें कैसे पेड़ देखने को मिलेंगे, बबूल, ठीक है, कैक्टस, ऐसे ऐसे पेड़ देखने को मिलेंगे जिसमें कांटे होंगे। अब ऐसा क्यों हो रहा है? फिर कह रहा है कि अगर तुम स्नोई रीजन में जाओगे तो तुम्हें अलग प्रकार के एनिमल्स मिलेंगे, लेकिन तुम डेजर्ट में जाओगे तो तुम्हें यार कैमल देखने को मिलेगा, कैमल अब तुम्हें स्नोई रीजन में नहीं देखने को मिलेगा। तो इस चीज के पीछे का कारण क्या है, ठीक है, तो ये तुम्हें पता करना है, ठीक है। आगे देखो, अगर पता लग गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ते हैं और Adaptation के बारे में पढ़ते हैं। अच्छा देखो, ये Adaptation इस वर्ड का मतलब क्या है, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे मार्क किया है, प्रोसेस ऑफ चेंजिंग, खुद के अंदर बदलाव लाना। जैसे मान लो कि मैं अभी बहुत पतला हूं, ठीक है, और ये टी शर्ट मेरे को बहुत ढीला आ रहा है, तो अगर अचानक से मैं मोटा हो गया तो मैंने अडेप्ट किया है इस टी शर्ट के हिसाब से, समझ रहे हो? अडेप्ट करना मतलब क्या होता है, अपने अंदर चेंजेस लाना। अब अगला देखो क्या है, ग्रेजुअल, ये जो शब्द है इसका मतलब होता है स्लोली। तो देखो क्या लिखा है, gradually changes occur in the body parts of and also in the behaviour of an organism which help them to adjust to their surrounding. Such changes are called as adaptation. They take place over a long period of time. इस लाइन का ये पूरा जो पैराग्राफ छोटा सा लिखा है, इस पैराग्राफ का अर्थ ऐसा है कि स्लोली स्लोली बॉडी में, ठीक है, और बिहेवियर में जो एनिमल्स होता है, जो ऑर्गेनिज्म होता है, बिहेवियर मतलब कि वो कैसे बिहेव कर रहे हैं, ठीक है, उनमें बदलाव होता है। जैसे कि एक जंगली कुत्ता, अगर तुम उसके सामने जाओगे तो तुम्हारे पीछे भागेगा, लेकिन तुम्हारे घर का पालतू कुत्ता वो तुम्हारे पीछे नहीं भागेगा, वो तुमसे प्यार करेगा, सही है ना। जंगली कुत्ते के आगे जाके कर देना, पड़ गया पीछे तुम्हारे, ठीक है, लेकिन तुम्हारे घर के कुत्ते के आगे तुम अगर टेम्परिंग करते हो, ऐसे बुलाते हो तो प्यार से आता तुम्हारे पास, ठीक है। तो ये जो होता है ना, ये Adaptation होता है, ये एक स्लो चेंज होता है और इसको होने में बहुत टाइम लगता है, long period of time is required. अब देखो बच्चों, तुम्हारे लिए एक छोटा सा होमवर्क, Adaptation इन प्लांट्स करके एक छोटा सा टॉपिक दिया है यहाँ पर, ठीक है। क्या करना है तुम्हें, जैसे प्लांट है लोटस, कैक्टस, बनियान, ये तीन पेड़ का नाम है। यहाँ पे लिखा है एक्वेटिक, यहाँ पे लिखा है टाइप ऑफ रूट, मतलब हैबिटेट मतलब होता है कि वो कहाँ पे रहते हैं, उनका रूट कैसा है, उनके एक लीफ के कैरेक्टरिस्टिक्स बताने हैं तुम्हें और उनके स्टीम की कैरेक्टरिस्टिक बतानी। कैरेक्टरिस्टिक मतलब खासियत।
तो तुमको कुछ नहीं करना है भाई साहब, ये सिंपली तुम्हें सर्च करना है और आगे ये डालना है। तो कैक्टस हैबिटेट, ठीक है, फिर डालना है कैक्टस टाइप ऑफ रूट, फिर डालना है कैक्टस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लीव, फिर डालना है कैक्टस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टीम। और ये जो चार्ट है ये तुमको कंप्लीट करना है। देखो बच्चों, अगर मैं इतने सारे वर्ड्स तुम्हारे लिए मार्क कर सकता हूं, उसके मीनिंग्स लिख सकता हूं, तो मैं इतना आराम आराम से पढ़ा सकता हूं, तो ये भी भर के लाना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन एक वही स्टूडेंट सफल बनता है ना जो खुद एक्शन लेता है। एंड दैट्स द रीजन कि मैं चाहता हूं कि ऐसी जो चीजें हैं उनका मैं सब मतलब तुम्हें समझा के दूंगा, लेकिन तुम होमवर्क करोगे वो। अभी तुम सेवेंथ में हो, अभी से अगर ये हैबिट डालोगे ना तो लाइफ आगे बहुत बढ़िया होगी। चलो अब देखते हैं Adaptation, मतलब क्या बदलाव आता है, क्या चेंजेस होते हैं एक्वेटिक प्लांट्स में। एक्वेटिक प्लांट्स मतलब वो प्लांट जो पानी के अंदर रहता है। देखो क्या लिखा है, visit various water bodies such as river. River तो तुम्हें पता ही होगा, नदी। ब्रूक मतलब क्या होता है, स्मॉल फ्लो ऑफ वाटर, कहीं से अगर छोटा सा पानी निकल रहा है, जैसे किसी नदी से एक छोटा सा पानी, ऐसा मान लो ये नदी जा रहा है, ठीक है, इस नदी से ऐसा थोड़ा सा पानी कहीं निकलने लगा, पतली सी धारा, उसको हम ब्रुक कहते हैं। पॉन्ड तुम्हें पता ही होगा, कहीं पे आप खड्डा करते हैं उसमें पानी डाल देते हैं, पॉन्ड हो जाता है। लेक क्या होता है, जहां पे पानी जमा होता है, ठीक है। In your surrounding what difference do you observe between terrestrial and aquatic animals. तो पूछ रहा है कि तुम वेरियस वाटर बॉडीज जाओ, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है अलग अलग वाटर के जगह पे जाओ और देखो कि जो जमीन पे रहता है वो जानवर और जो पानी के अंदर रहता है उन जानवर, दोनों में क्या फर्क है, तो मैं वो ऑब्जर्व करने के लिए बोल रहा हूँ। तो कभी जाना तो ऑब्जर्व जरूर करना। अब यहाँ पे कुछ चीजें लिखी भी है, ठीक है, यहाँ पे हम प्लांट्स के बारे में बात कर रहे हैं और यहाँ पे इन लोगों ने भी किसके बारे में पूछा था, What, what difference do you see between the terrestrial and aquatic? Plants के बारे में पूछा, जानवर के बारे में नहीं पूछा, ठीक है। वही मैं बोला, जान, पढ़ा, प्लांट्स पढ़ाते पढ़ाते जानवर पूछ रहे, कैसे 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 लोग हैं। अच्छा देखो क्या लिखा है, some of the aquatic plants are firmly, firmly मतलब आराम से, धीरे से, नाजुक तरीके से, ठीक है, firmly rooted in the soil at the bottom of the water bodies, their, uh, their stems are submerged while leaves and flowers afloat on the surface of water. अच्छे से समझते हैं इस लाइन का मतलब क्या बोला है कि कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो बहुत अच्छी तरीके से, यहाँ पे जैसे देखो इसका जो रूट है वो अंदर लगा हुआ है, किसके अंदर, पानी के अंदर, ठीक है, in the soil at the bottom of the water bodies, तो ये पानी के अंदर की तरफ है। Their stems are submerged while the leaves and flowers afloat on the surface. अब देखो इस वाले पेड़ में अगर तुम देखोगे तो स्टीम जो है वो पानी के अंदर है, रूट इस तरीके से लगा हुआ है, लेकिन जो ये फ्लावर और जो लीफ है ये पानी के ऊपर तैर रहा है, समझ गए, वो क्या हो रहा है, पानी के ऊपर फ्लोट हो रहा है। अब देखो however some plants are entirely afloat. अब कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जैसे देखो पूरी तरीके से तैर ही रहा है, सही है ना, पूरी तरीके से तैर ही रहा है। अब देखो उसका their roots are not anchored in the soil. अब जैसे ये वाला देखो, ये वाला अगर तुम देखोगे तो इसका जो रूट है वो पानी के, जमीन के अंदर ऐसा धसा हुआ है क्या सॉइल में? नहीं धसा हुआ है। तो नॉट एंकर्ड मतलब क्या है कि फिक्स्ड नहीं है। एंकर इस वर्ड का मतलब होता है फिक्स, जैसे कि बोट वगैरह को ऐसे बांधने के लिए जिस चीज का इस्तेमाल करते हैं ना उसको हम एंकर बोलते हैं, ठीक है।
तो फिक्स नहीं है, ये यहाँ पे बोला गया है। अब अगला देखते हैं क्या लिखा है अगले पैराग्राफ में। कह रहा है the surfaces of the leaves and stems of many aquatic plants are covered with waxy layer. अगर मैं कुछ प्लांट्स देखता हूं, जैसे मान लो कि एक लीफ मैं देखूंगा इस वाले को, अच्छे से दिख नहीं रहा वैसे, ठीक है, देखता हूं इधर कोई फोटो है क्या। हाँ, तो मान लो ये जो है ना, यहाँ पे देखो पानी का बूंद दिखाया तुम्हारे टेक्स्ट बुक में, ये पानी का बूंद नीचे गिर जाएगा फिसल करके। क्यों? क्योंकि ये ना वैक्सी लेयर होता है। कैसा होता है? यहाँ पे वैक्सी लेयर होता है, वैक्स की तरह, मोम जो होता है ना, मोमबत्ती, उसकी तरह होता है, तो उस पर पानी टिकता नहीं है, गिर जाता है, ठीक है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर पानी उस पर टिक जाएगा तो सड़ जाएगा, तो पानी गिरते रहे, पानी के अंदर है ना वो, ठीक है। Leaves of some aquatic plants are thin and slender like a ribbon. कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनको जो लीव्स होते हैं बड़े पतले होते हैं और इस तरीके के होते हैं, स्लेंडर लाइक। ये जो तुम्हें दिख रहा है ना, ये स्लेंडर लाइक है, हल्का ऐसे नीचे से पतला होते चला जाएगा, ठीक है, और रिबन की तरह होते एकदम पतले। This shape help them to withstand the fast currents of water. अब ये जो इनका जो शेप होता है, इससे क्या होता है, पानी अगर तेज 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 भी ऐसा बह रहा है ना, तो उसमें भी वो खुद को संभाल के रख सकते हैं, ठीक है। करंट ऑफ वाटर मतलब पानी जो बह रहा है, करंट मतलब क्या होता है, कोई भी चीज जो बह रहा है, फ्लो हो रहा है, ठीक है, कोई भी चीज ऐसी जो फ्लो हो रहा है। अच्छा, air spaces in the stem and petioles of the aquatic plants are useful for floating in water. अब जैसे अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे तुम्हें ऐसे कुछ छोटे छोटे होल दिख रहे हैं। अब ये जो है ना, ये एयर स्पेस है, एयर स्पेस है मतलब यहाँ पे हवा रहेगा, ठीक है। तो ये जो हवा होता है ना इसके अंदर, वो भी इसको हेल्प करता है कि वो पानी पे तैर सके, ठीक। अभी यहाँ पे देखो यूज योर ब्रेन पावर, ये तो कुछ फोटोज वोटोज दिखाया तुमने देख ही लिया, ठीक है। अब यहाँ पे यूज योर ब्रेन पावर करके कुछ क्वेश्चन पूछा, मैं तुम्हें क्वेश्चन समझा दूंगा, आंसर नहीं बताऊंगा, तुम्हारी जिम्मेदारी है, अपना दिमाग लगाओ, ठीक है। What does water, why does water trickle off lotus leaves. अब देखो वाई डज वाटर मतलब क्यों पानी, लोटस लीफ, और ट्रिकल ऑफ का मतलब क्या है देख लो, टू रन इन थिन और स्लो स्ट्रीम, मतलब स्लो या थिन स्ट्रीम बना के पानी का बह जाना। तो अगर मतलब मान लो कि यहां पे अगर पानी गिरा है तो क्यों बह जाएगा, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, अब तुम इसका आंसर बता सकते हो वैसे। अगला देखो, why don't the leaves of this plant rot in water. अब अगर ऐसे जो प्लांट है उनके जो लीव्स होते हैं, ठीक है, जो पत्ते होते हैं, वो पानी में सड़ क्यों नहीं जाते, ये भी मैंने तुम्हें बताया था, तो दिमाग लगा के तुम जवाब दे सकते हो। Why are their root short and fibrous, इनके जो रूट होते हैं वो शॉर्ट मतलब छोटे, और फाइब्रस का मतलब क्या होता है कि इस तरीके का, जैसा भी ये रूट देखोगे तुम यहाँ पे, अगर तुम लाइन में देख पा रहे हो तो ये रूट देखो कैसे ऐसे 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 गया है, ठीक है, ऐसे ऐसे, तो ये फाइबर की तरह है, धागे की तरह है। ऐसा क्यों होता है, ये वाला भी अगर तुम अच्छे से देखोगे तो तुम्हें दिख रहा होगा, ठीक है। तो फाइबरस क्यों होता है ये हमसे पूछ रहा है। तो ये सारे क्वेश्चन का जवाब देना तुम्हारा होमवर्क है, बहुत ही सिंपल है ये। अब अगला चलते हैं, एडेप्टेशन इन डेजर्ट प्लांट, मतलब कि जो डेजर्ट में जो प्लांट होते हैं उनके अंदर क्या एडेप्टेशन होता है इसके बारे में हमें बताना। तो देखो क्या कह रहा है, टेक टू पॉटेड प्लांट्स, दो प्लांट लो जिसको तुमने पॉट में लगाया है, एक जो होगा तुम्हारा वो कैक्टस का होगा। कैक्टस सर्च करके देख लेना, ऐसा दिखेगा तुम्हें। कैक्टस सर्च क्या करना, यही फोटो है कैक्टस का ही है, ठीक है। अदर और लीफी प्लांट, दूसरा तुम क्या लोगे, एक लीफी प्लांट लोगे, मतलब जो भी जिसमें लीफ होता है ज्यादा, ठीक है। Tie plastic bag loosely around the leaves of this plant. अब तो मान लो कि तुमने एक कैक्टस ले लिया तो इस पे एक प्लास्टिक बैग तुम ऐसे बांध दोगे और दूसरे रूट्स के पास, ठीक है, tie plastic bag loosely around leaves के पास, सॉरी लीव्स के पास तुम्हें बांधना है। And keep them in sunlight for early in the morning. सुबह सुबह उनको ले जाके सनलाइट में रख दो और दोनों में बांधना है, एक लीफी वाले में और एक कैक्टस वाले में। In the afternoon bring this pots into the classroom and observe them. अब आफ्टरनून में जब दोपहर हो जाएगा तो तुम उसको लेकर क्या होगा और ऑब्जर्व करोगे और तुम्हें बताना है has the same quantity of water collected in the both bags. अब जब तुम उसको बांध करके इसको स्टीम को ऐसे बांध दोगे और उसको धूप में रख दोगे तो इसमें क्या होता है, पानी होता है, ठीक है, तो वो पानी निकलेगा। अब लीफी वाले में ज्यादा निकलेगा या फिर कैक्टस वाले में ज्यादा निकलेगा, ये तुम्हें सोचना है। तो तुम सोच के देखो जो डेजर्ट में उसमें ज्यादा पानी होगा या फिर जो लीफी वेजिटेबल जो लीफी वाला है उसमें ज्यादा पानी होगा, सोच के देखना, ठीक है। Desert plants are either leafless or their leaves are like small needles or have been modified into thorns. क्या बोल रहे हैं कि जो डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं या तो वो लीफलेस होते हैं, मतलब उनमें कोई भी लीफ नहीं होता है, ठीक है। As a result they lose very little water by evaporation. अब सुनना जरा क्या बोला जा रहा है, यहीं पे तुम्हें इस सवाल का जवाब भी मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पे बोला कि लीफलेस होता है, बिल्कुल लीफ नहीं होगा, या फिर जो लीफ होगा वो ऐसे निडल बन जाएगा, ठीक है, ऐसे ऐसे निडल टाइप बन जाएगा, कांटे टाइप बन जाएगा। इसी के कारण एवापोरेशन, अब मॉडिफाइड इस शब्द का मतलब क्या है कि बदलाव किया, अपने अंदर उसने खुद को बदलाव किया है। जैसे मान लो मेरा ये पेंसिल है, इस पेंसिल को मैंने ऐसे थोड़ा सा काट दिया साइड से, तो इसमें मॉडिफिकेशन कर दिया मैंने, ठीक है। बाइक को कुछ लोग मॉडिफाई कराते हैं, कार को मॉडिफाई कराते हैं, ठीक है। एवापोरेशन मतलब क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें जो तुम्हारा वाटर है वो वेपर बन करके ऊपर उड़ जाएगा, भाप बन जाएगा, इसको हम बोलते हैं एवापोरेशन। तो जो हमारे डेजर्ट वाले प्लांट्स होते हैं वो लीफलेस होता है, या फिर जो लीफ होता है वो कैसा होता है, निडल के जैसा बन जाता है, मॉडिफाई कर लेता है खुद को पानी की कमी के कारण, तो वो उसमें से बहुत कम पानी निकलेगा। तो शायद तुम्हें इस सवाल का भी जवाब मिल ही गया होगा। अब अगला वाला देखो क्या लिखा है, the stem stores water and food and is therefore fleshy. अब जो ये स्टीम है ये तुम्हें फ्लेशी दिख रहा होगा, मतलब थोड़ा मोटा दिख रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा इसके अंदर बहुत माल मटेरियल भरा हुआ है। तो इसके पीछे का कारण क्या है कि इसके अंदर फूड स्टोर होता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, खुद के अंदर फूड स्टोर करके रखता है, इसलिए फ्लेशी होता है। The stems are green as they perform photosynthesis. अब ये जो स्टीम है ये ग्रीन होता है। अब देखो लीफ तो है नहीं, लीफ नहीं है ना, तो इस प्लांट को अपने फूड के प्रिपरेशन के लिए ये फोटोसिंथेसिस कैसे करेगा अगर लीफ नहीं है तो। तो ये जो स्टीम होता है यही कैसा होता है, ये ग्रीन इन कलर है। तो बीइंग ग्रीन इन कलर ये क्या कर सकता है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है। तुम्हारे मन में एक और डाउट होगा कि भैया फोटोसिंथेसिस क्या होता है। फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस मतलब होता है पकाना, खाना बनाना। तो लाइट की मदद से जब एक प्लांट फूड प्रिपेयर करता है तो उसको हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। अगला देखो, in the absence of leaves their root penetrate deep into the soil.
जब यहाँ पे लीफ की कमी क्या होगा, in the absence of leaf, leaf कमी है तो इनके जो रूट्स होते हैं ना, वो पेनेट्रेट, इस शब्द का मतलब है गहराई तक जाना, अंदर चले जाना, ठीक है। वो बहुत अंदर तक जाते हैं सॉइल के, पानी के सर्च में। तो इसके जो रूट्स होंगे वो बहुत अंदर तक जाएंगे, किस लिए, पानी के सर्च में, ठीक है। There is a thick layer of waxy substance on the stem of this plants too. अगर इस प्लांट के अगर तुम ये देखोगे, इस पार्ट को अगर देखोगे तो यहाँ पे एक वैक्सी कोटिंग होगी, मतलब मोम का कोटिंग जैसा तुम्हें लगेगा, अगर छूओगे ना तो वैसा लगेगा, क्योंकि ऊपर अगर पानी वानी रहेगा तो निकल जाएगा। अब ये तो बेसिकली हो गया कि भाई साहब ये कैसे दिखते हैं, अपना फूड कैसे लेते हैं, फोटोसिंथेसिस कैसे करते हैं एंड ऑल। अब अगला जो है हमारा वो है adaptation in plants of snowy region, कि जो स्नोई रीजन में जो प्लांट्स होंगे वो खुद को कैसे बदलेंगे, उनका एडेप्टेशन कैसा होगा। तो देखो, in what in what way are sloping branches useful to plants in snowy region. अब देखो क्या बोल रहा है, जो स्लोपिंग ब्रांचेस होंगे, तो जैसे ये देखो, ये जो ब्रांच है यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा, जूम करके दिखाया है, ये इस तरीके से। तो अगर स्नोई रीजन में, ठीक है, स्नोई रीजन जहां पे बर्फ गिरता है, तो ऐसे रीजन का अगर मान लो कि अगर ये एक पेड़ है तो इसको ये कैसे यूजफुल होगा, ये सवाल पूछा जा रहा है। तो देखो बहुत सिंपल है इसका जवाब। Plants of snowy region are mainly include conifers like deodar and pine. अब देखो तुम्हें मैंने पीछे ही बोला था कि वीडियो को पोज करके डिओडर इस वर्ड को सर्च करो कि ये कौन से प्लांट होते हैं, और यहाँ पे तुम्हें डिओडर दिखा दिया गया है कि ये डिओडर है, एक्समस ट्री जैसा दिखता है बेसिकली ये, ठीक है। और अब देखो क्या बोला जा रहा है कि ये ना कोन की तरह है, अगर तुम ध्यान से देखोगे तो कोन की तरह है, तो इसको कॉनिफर्स बोलेंगे, पीछे भी मैंने तुम्हें बताया था कॉनिफरस, ठीक है। तो these trees are conical in shape due to their sloping branches, तो इनके जो ब्रांचेस है वो स्लोपिंग में होते हैं, इसलिए कोन शेप के हो जाते हैं। In heavy snowfall, extreme cold in this region, their conical shape prevents the snow from accumulating on the tree and thick bark leaves and the tree to withstand the cold. अब जब स्नोई स्नोफॉल होता है तो इसके ये ऐसा शेप है ना इसका, इसके कारण क्या होता है, जो स्नो होता है वो नीचे की तरफ गिर जाता है। अब अगर स्नो नीचे की तरफ गिर जाएगा तो ये ना प्रोटेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इसके ऊपर स्नो जमा नहीं होगा, तो ये थोड़ा ज्यादा ज-, लंबा जी पाएगा और ये विथस्टैंड मतलब अपने आप को खड़ा रख सकता है स्नोफॉल के अंदर भी, और ये जी पाएगा। तो इसने इस तरीके से अपने आप को अडेप्ट किया है, अपने आप में ऐसा बदलाव लाया है, ठीक है। अब देखो यार दो तीन टॉपिक लास्ट है, इसके बाद ये वाला जो है ना एडेप्टेशन इन प्लांट्स वाला पार्ट, ये हम अगले लेक्चर में करेंगे और ये चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। छोटा सा चैप्टर है, अगले लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। अभी हम लोग ये वाला करते हैं, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, adaptation in plants of forest region. अब मान लो कि एक प्लांट है जो फॉरेस्ट रीजन में, उसके अंदर क्या बदलाव आया है, तो देखो अब variety of plants, trees, shrubs and herbs are found in forest. अब देखो यार, ट्री तो तुम्हें पता है, कोई भी पेड़ को हम कह सकते हैं। श्रब्स हम किसको कहते हैं, जो छोटे छोटे पेड़ होते हैं ना, जैसे तुम्हारे स्कूल वगैरह में, गार्डन वार्डन में छोटे छोटे पेड़ होंगे, जैसे छोटे छोटे से फूल आते हुए, छोटा उडी पेड़ जो लकड़ी, जिसमें लकड़ी होगा लेकिन वो छोटा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, श्रब्स कहते हैं। अच्छा, हर्ब्स मतलब क्या होता है, मेडिसिनल, बेसिकली लीफी प्लांट होता है जो मेडिसिनल पर्पज के लिए भी यूज किए जा सकते हैं, तो इसको हम हर्ब्स कहते हैं, ठीक है। कुछ हद तक वेजिटेबल्स हम इसमें इंक्लूड नहीं करते हैं, कुछ कुछ।
वैसे काफी सारे वेजिटेबल्स के पास मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी हैं, मतलब दवाइयों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, found in forest this plants. अब यहाँ पे क्या है, Adaptation इन फॉरेस्ट रीजन, तो फॉरेस्ट रीजन में जो प्लांट्स होंगे उनके अंदर क्या Adaptation आएगा। अब देखो, these plant compete among themselves for sunlight, hence the trees grow tall to get sunlight and climbers and vine grow to a great height with the support of this trees. अब इन दोनों का मतलब समझो। अब फॉरेस्ट रीजन में क्योंकि बहुत सारे पेड़ हैं तो ये पेड़ ना एक दूसरे के साथ कंपटीशन करेंगे। जैसे मान लो ये बड़ा पेड़ है और ये छोटा पेड़ इसके नीचे है, तो इसको धूप तो मिलेगा नहीं, तो धूप के लिए ये पेड़ भी लंबा होने की कोशिश करेगा इससे ज्यादा। तो एक कंपटीशन चालू होता है फॉरेस्ट रीजन के में प्लांट्स के बीच में। और दूसरा क्या बोला जा रहा है, जो क्लाइंबर्स और जो वाइन्स होते हैं, वाइन्स उन पेड़ को बोला जाता है जिनका जो स्टीम होता है वो दूसरे पेड़ की मदद लेकर के ग्रो करते हैं, जैसे कि क्लाइंबर्स ही बेसिकली, ठीक है। तो क्लाइंबर्स और वाइन्स क्या करते हैं, इनकी मदद से ऊपर ऊपर चढ़ते हैं। तो यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा कि काफी सारे क्लाइंबर्स वगैरह दिखाया ऊपर, जो इनके ऊपर चढ़ चढ़ के ग्रो कर रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, स्प्रिंग लाइक टेंड्रिल्स। टेंड्रिल्स मतलब देखो कोई भी अगर क्लाइंबर देखोगे ना तो उसमें एक ऐसा छोटा सा पार्ट होता है जो जैसे किसी पेड़ पे चढ़ता है ना तो उस पर मान लो कि ये लकड़ी है, इस पे टच होगा तो ऐसा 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 खुद को मोड़ के ऊपर जाएगा, तो उसको हम लोग टेंड्रिल कहते हैं, ठीक है। तो spring like tendrils on the stem of some climber is an example of adaptation. तो ये जो है ना, जो ये जो टेंड्रिल हमें दिख रहा है, ये स्टीम का ही एक क्या है, Adaptation है। खुद को उसने बदल लिया है क्योंकि वो इतना स्ट्रांग नहीं है कि वो सीधे खुद खड़ा हो सकता है, तो उसने खुद के अंदर ऐसे बदलाव किया कि वो दूसरे पेड़ के ऊपर क्या हो सकता है, सपोर्ट ऐसे गोल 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 घूम करके चला जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे है Adaptation इन ग्रासलैंड प्लांट्स, ठीक है। और उसके बाद एक लास्ट बचेगा adaptation for ingestion of food in plants, ये हमारा लास्ट ही टॉपिक बचेगा। तो सेकंड लास्ट टॉपिक है, जरा ध्यान से पढ़ेंगे इसको। कहाँ गया, हाँ ये रहा, ठीक है। देखो क्या है ये, कह रहा है Adaptation इन ग्रासलैंड प्लांट्स। अब ग्रासलैंड मतलब जो घास में रहता है, छोटे छोटे घास में जो प्लांट्स उगते हैं ना, उसके बारे में बात कर रहा है। अभी इसमें कुछ नया वर्ड है, डाइवर्स का मतलब तो तुम्हें पता है वैरायटी। तो various types of bushes and grasses, bushes मतलब मैं तुम्हें बता दिया, छोटे छोटे से जो ऐसे पेड़ होते हैं ना उसको हम बुशेस बोल सकते हैं, ठीक है। एंड ग्रासेस भी तुम्हें पता ही होगा, आर फाउंड इन ग्रासलैंड, जहां पे घास होता है, ठीक है, जंगल में मिलते हैं। फाइबरस रूट मतलब ऐसे रूट होंगे फाइबर के, ठीक, ऐसे रूट्स होंगे, अभी तुम्हें यहाँ पे दिखा नहीं, ऐसे ऐसे फाइबर की तरह, पीछे भी बताया गया तुम्हें, ठीक है, फाइबर की तरह इनके रूट्स होंगे। तो fibrous root of grasses prevent soil erosion. तो अब तुम इमेजिन करो, जैसे कि मैं ये तुम्हें दिखा रहा हूं, ठीक है, तो अब ये जो है ना, ये फाइबरस रूट है, ठीक है, ये फाइबरस रूट है। अब ये जैसी जमीन के अंदर जाएगा तो मिट्टी को पकड़ के रखेगा। अब अगर ये मिट्टी को पकड़ के रखेगा तो बारिश वगैरह में क्या होगा, जो मिट्टी है ना पानी के साथ बहेगा नहीं, तो ये सॉइल इरोजन से भी बचा लेगा। सॉइल इरोजन मतलब बारिश के पानी के साथ या पानी के साथ मिट्टी का बह जाना, ठीक है। Grasses in the equatorial region. अब इक्वेटोरियल रीजन क्या होता है, हमारा जो अर्थ है उसमें ऐसे एक इक्वेटर होता है और ऐसे कुछ पोल्स होते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो है ना इक्वेटर जिसको हम बोलते हैं, तो जो भी कंट्री इस इक्वेटोरियल लाइन पे आएगा उसको हम इक्वेटोरियल रीजन कहेंगे, ठीक है। तो इक्वेटोरियल कंट्रीज हो गया, वो इक्वेटर पे आ रहा है। तो equatorial region are very tall, तो इक्वेटोरियल रीजन पे जो प्लांट्स होते हैं बहुत लंबे होते हैं। Animals like tiger, elephants and deer can remain hidden in this grasses. ऐसे ग्रासेस में ये सब जानवर छुप के रह सकते हैं। However grasses in the cold region are very short. जो कोल्ड रीजन में ऐसे जो ग्रास होंगे वो बहुत छोटे होंगे, जैसे कि रैबिट और ऐसे ग्रासेस में मिलता है, ठीक है, रैबिट्स वगैरह इसमें मिलते हैं, छोटे घास होते हैं इसलिए, ठीक है। वास्ट मीडो, इस शब्द का मतलब क्या है, लार्ज इन साइज, जो कोई बहुत वास्ट मतलब बहुत बड़ा, ठीक है। तो large in size are found in hilly areas as well as plains. तो ये जो पेड़ होता है छोटे छोटे, ये हिली रीजन पे भी मिल सकते हैं और प्लेन्स पे, मतलब ऐसे सीधा सीधा जहां पे जमीन है वहां पे भी मिल सकते हैं बड़े क्वांटिटी में, ठीक है, बहुत ज्यादा अमाउंट में, ये हम बोलना चाह रहे हैं। अब ये वाला तुम्हारे पढ़ने की तुम्हारी जिम्मेदारी है, ऑब्जर्व करना है, डिस्कस करना है। कुछ कुछ वर्ड्स आएंगे यहाँ पे, ओनियन, बीट, बिटर ग्राउंड, इनका मतलब आप सर्च कर सकते हो अगर चाहिए होगा तो गूगल पे, अगर तुम्हें नहीं पता होगा किसी का तो, ठीक है। अब लास्ट है हमारा adaptation for ingestion of food in plants. कि इंजेशन इस शब्द का मतलब क्या होता है कि जैसे अभी हम लोग हाथ से खाना अपने मुंह में डालते हैं तो इस प्रोसेस को इंजेशन कहते हैं। तो प्लांट्स अपने फूड को किस तरीके से अपने अंदर डालता है यह हमें जानना है। अब एक तो तुम लोगों को पता ही होगा कि प्लांट का रूट्स नीचे जाता है और रूट्स से वो पानी और न्यूट्रिएंट्स लेकर के आता है, और दूसरा वो अपने पेड़ हरे पत्तों की मदद से, स्टीम वगैरह की मदद से फोटोसिंथेसिस करता है, सनलाइट की मदद से भी वो खाना पकाता है। लेकिन कुछ और भी है जिसके बारे में हमें पढ़ना है और क्या एडेप्टेशन हो सकता है। तो देखो क्या बोला है, most of the plants are anchored in the root and are autotrophic. बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जो अपने रूट्स को जमीन के अंदर फिक्स कर लेता है, एंकर्ड का मतलब पीछे बताया था, ठीक है, और वो ऑटोट्रॉपिक होते हैं। ऑटो मतलब खुद का खाना धूप की मदद से खुद बनाना, किसी और पे डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है। हाउएवर प्लांट्स लाइक डॉडर जैसे कि कोस्काटा आर पैरासाइटिक। पैरासाइटिक मतलब दूसरे पे जो डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए, ठीक है। The plant body of dodder consist of yellow wire like stem. अब यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है वायर लाइक कुछ, ठीक है, तो ये वायर लाइक स्टीम्स होते हैं। It is leafless and cannot perform photosynthesis. अब इनके अंदर लीफ ही नहीं होता तो ये, और येलो कलर के होते हैं, ग्रीन भी नहीं होते, मतलब इनके अंदर क्लोरोफिल नहीं है, तो ये क्या नहीं कर पाएंगे, ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे। However it has haustorial sucking roots for absorbing nutrients from the host plant. This root penetrate up to the conducting vessels of the host plant and absorb the water and food. अब इसका अर्थ समझना जो बोला जा रहा है, लेकिन हालांकि ये ग्रीन नहीं है, इनके अंदर क्या होता है ना, इनके अंदर होता हॉस्टोरिकल सकिंग रूट्स, मतलब ऐसे कुछ रूट्स होते हैं जो दूसरा प्लांट है, मान लेते हैं कि हम ये एक दूसरा प्लांट है, ठीक है। अब इस दूसरे प्लांट में क्या होगा कि अंदर घुस जाएगा, इसके जो रूट्स होंगे अंदर घुस जाएंगे, और अंदर घुसने के बाद इसके रूट्स ना इस प्लांट के जो ऐसे इसके अंदर कुछ वेसल्स होते हैं, ठीक है, जो वाटर और फूड लेके जाते रहते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम कहा जाता है उनको, ठीक है। तो वहां तक ये जाएंगे और वहां से फूड कैरी कर लेंगे, मतलब दूसरे पे से खाना चूस के ले लेते हैं। तो इसी के लिए तो हम इसको क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं पैरासाइटिक प्लांट्स, ठीक है। अब देखो fungi do not have chlorophyll. Chlorophyll क्या होता है, एक ऐसा पिगमेंट, ठीक है, जिसके कारण ये प्लांट को ग्रीन कलर मिलता है। तो जो फंगस होते हैं, फंगी जिनको बोलते हैं हम, उनके पास क्लोरोफिल नहीं होता है and they can not perform photosynthesis. इसी कारण से क्या नहीं कर पाते हैं, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। They obtain food from starchy food stuff like bhakri and bread. They have root like fibres for absorption of food. तो अब इनके पास भी नहीं होता ना, तो ये दूसरी चीजों पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, ठीक है। सेप्रोफाइटिक होता है नेचर में। और क्या होता है, इनके पास ऐसे रूट्स होते हैं जो दूसरी चीज के अंदर चला जाता है, वहां से न्यूट्रिएंट्स ले लेते हैं। अब देखो प्लांट को चाहिए होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम ग्रोथ के लिए। तो अब ये क्या है, नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस वगैरह क्या है, ये न्यूट्रिएंट्स है, ठीक है, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स है ये, ठीक है। Plants that grow in the soil which is deficient in nitrogen, sundew, Venus fly trap example है, पिक्चर प्लांट, ये सब तुम्हें सर्च करना है। अब देखो यहाँ पे वेनस फ्लाई ट्रैप दिखा है और बाकी जैसे ये लिखा है, ठीक है, और पिक्चर प्लांट है, ये तुम्हें सर्च करना है, इनका फोटो देखना है गूगल पे, ठीक है। Fulfill their need of nitrogen by consuming insect. Adaptation are seen in this plant which serve to attract insect and hold them, hold them captive. Captive इस शब्द का मतलब है कि जैसे जानवर वगैरह को जेल में रखा जाता है ना, केज में, उसका कैप्टिव मतलब है किसी चीज को कैप्चर करके रखना, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है, कुछ ऐसे प्लांट है जैसे कि वेनस फ्लाई ट्रैप, ये उन जमीनों पे उगते हैं जहां पे ये न्यूट्रिएंट, जैसे कि हमने नाइट्रोजन, फास्फोरस वगैरह की बात की, उसकी कमी है। तो अब इनको तो ग्रोथ के लिए चाहिए, तो अपने इस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए ये प्लांट्स क्या करते हैं, ये ना इंसेक्ट को खा जाते हैं। यस, लिटरली इंसेक्ट को खा जाते हैं। जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा ये ओपन है ना, इसमें जैसे एक इंसेक्ट बढ़ेगा तो ये बंद हो जाएगा, तो ये जाल की तरह, केज की तरह बंद हो जाएगा, एक झेल की तरह, और वो इंसेक्ट को फिर वहीं पे वो गला मरा के खा जाएगा, उसमें से न्यूट्रिएंट्स ले लेगा, खत्म खा। तो ऐसे भी कुछ पेड़ के अंदर एडेप्टेशंस होते हैं। तो देखो यार, बहुत डिटेल में हमने ये सारी चीजें आज पढ़ी है, ठीक है। मैंने प्लान किया है कि मैं तुम्हारे लिए ऐसे वीडियोस और लाता रहूंगा जिसमें हम डिटेल में पढ़ेंगे। लाइक ये तीस मिनट का हो गया, तो हमारा वीडियो का जो मैक्सिमम साइज होगा वो तीस मिनट ही रखने की कोशिश करेंगे, तीस से चालीस मिनट, जिससे मुझ पे भी ज़्यादा लोड ना आए रिकॉर्डिंग का और तुम पे भी ज़्यादा लोड ना आए एक साथ देखने का। तो इन जो भी मैंने पढ़ाया है इसको अच्छे से देखना और इसके ऊपर से नोट्स बनाना और इन वीडियो को शेयर जरूर करना। शेयरिंग is caring बच्चा पार्टी, तुम लोग शेयर करोगे जिससे हमारे वीडियोस और आगे जाएंगे और मुझे मेरे ग्रोथ में हेल्प मिलेगा, and I will be really thankful to you all, ठीक है। बाकी जो भी मैं पढ़ाऊंगा सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से चेक कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. Happy learning.